Hello friends, welcome to A24 Knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आरपीएफ रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के अपडेट के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो न्यू नोटिफिकेशन आपकी जल्दी ही आने वाली है रेलवे आरपीएफ में, ये फ्रेंड्स आपके यहाँ पर रहेगी कांस्टेबल एंड एसआई रिक्रूटमेंट 2023 के लिए, जिसके लिए फ्रेंड्स आप ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। साथ में फ्रेंड्स कौन-कौन इसमें आवेदन कर सकता है, क्या-क्या इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस रह सकती है, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये इसका ऑफिशियल कॉन्फिडेंटल शॉर्ट नोटिस है, जिसमें आपसे कहा गया है कि जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है post of sub inspector executive and constable executive के लिए, ये आपकी यहाँ पर अब जारी होने वाली है। लास्ट रिक्रूटमेंट जो थी आरपीएफ में, ये आपकी 2018 में कंडक्ट की गई थी, जो कि आरपीएफ ने ली थी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो एग्जिटिंग सिनेरियो है, इसमें फ्रेंड्स जो आरआरबी है वो फ्रेंड्स रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती है फर्स्ट फेज ऑफ रिक्रूटमेंट के लिए, और बाकी की जितने भी प्रोसेसिंग आपकी यहाँ पर रहेंगी सेकंड फेज के लिए, वो आरपीएफ खुद ही यहाँ पर कंडक्ट कराएगा। यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो प्रोसेस है इसकी फर्स्ट स्टेज ऑफ रिक्रूटमेंट जो कि आरआरबी के द्वारा होने वाली है, जिसमें आपके पीईटी होगा, पीएमटी होगा, मेडिकल और डीवी आपका होगा, ये फ्रेंड्स यहाँ पर कंडक्ट होने वाला है, जो कि सेकंड फेज आपका रहता है। तो इसके अकॉर्डिंग फ्रेंड जो नोटिफिकेशन है वो जल्दी आने वाली है, और आपको जैसे भी पता होगा कि इलेक्शन का समय भी आ रहा है, तो उससे पहले आरपीएफ की वैकेंसीज आपको देखने को मिल जाएंगी। अब क्योंकि फ्रेंड जो वैकेंसीज पहले 2018 में जारी हुई थी, तो 2018 की नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग ही मैं आपको इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशन शो करता हूँ, क्या क्या इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशन रहती थी और ज़्यादा उसमें चेंजेस आपके नहीं होंगे। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, ओल्ड नोटिफिकेशन जो है रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स आरपीएफ में कांस्टेबल पोस्ट के लिए, इसके लिए फ्रेंड जो पे अलाउंस था आपका वो इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये आपकी सैलरी यहाँ पर रहती थी। लेवल थ्री का पे मैट्रिक्स आपका यहाँ पर रहता था इस वैकेंसी के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स ऑनलाइन मोड में ही ये यहाँ पर जमा होते हैं फॉर्म, तो आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना होगा। और जो वैकेंसीज हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड देखिए जो वैकेंसीज हैं रेलवे में, ये आपके जोनल रेलवेज के अकॉर्डिंग निकलती हैं, तो आप यहाँ पर जो रेलवे जोन है वो आप चेक कर सकते हैं। अब जो वैकेंसीज आएंगी वो अप्रॉक्स इतनी ही आने वाली हैं, तो 9000 के समथिंग यहाँ पर वैकेंसीज आने की उम्मीद है कांस्टेबल की। बाकी फ्रेंड्स जितनी भी वैकेंसीज अब आएंगी उसके बारे में आपको अलग से हम अपडेट करेंगे। क्वालिफिकेशन की बात करें तो फ्रेंड्स मैट्रिक पास होना, मतलब टेंथ क्लास पास आउट होना आपका ज़रूरी रहता है, और 18 से 25 साल आपका एज क्राइटेरिया रहता है एजुकेशन क्वालिफिकेशन में, जो कि फ्रेंड्स कांस्टेबल की रहती है। बात करें अगर RPF SI means sub inspector post के लिए, तो लेवल सिक्स का पे मैट्रिक्स है, पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये सैलरी आपकी यहाँ पर रहती है इस वैकेंसी के लिए। आप इसके लिए भी ऑनलाइन अप्लाई ही यहाँ पर करते हैं। इसमें भी फ्रेंड जो वैकेंसीज हैं वो आपके जोनल वाइज ही यहाँ पर जारी होती हैं।
जिसमें फ्रेंड्स आप चेक कर सकते हैं जो वैकेंसीज हैं वो जोनल वाइज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। तो वैकेंसीज फ्रेंड्स इसमें भी जोनल वाइज या जोन वाइज आपकी यहाँ पर जारी होंगी और इसमें जो क्वालिफिकेशन है उसमें आपके पास ग्रेजुएट की डिग्री होनी चाहिए और इसमें जो एज क्राइटेरिया रहता है वो 20 से 25 साल रहता है और अपर एज में छूट फ्रेंड दोनों ही कंडीशंस में आपको मिल जाती है जो कि रिजर्व कैंडिडेट है उनको। फिजिकल मेजरमेंट की बात कर लेते हैं जो कि एसआई पोस्ट के लिए है, तो जनरल ओबीसी के लिए जो हाइट है मेल कैंडिडेट वो 165 सेंटीमीटर, फीमेल के लिए 157 सेंटीमीटर और चेस्ट जो है वो 80 टू 85 रहता है। एससी एसटी के लिए 160 सेंटीमीटर और फीमेल के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर और जो चेस्ट है वो 76.2 से 81.2 सेंटीमीटर आपका एज जो आपका यहाँ पर चेस्ट है वो आपका यहाँ पर रखा जाता है RPF SI पोस्ट के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो अपर एज है उसके बारे में आपको बताया गया है और इसके बाद एग्जाम फीस आपको बताई गई है। तो फीस देखिए पाँच सौ रुपये ही रहती है जिसमें चार सौ रुपये रिफंडेबल होते हैं। और अगर आप बिलोंग करते हैं S C S T, ex serviceman, female, minority या ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट से तो आपको ढाई सौ रुपये फीस पे करनी होती है और ढाई सौ रुपये ही आपको फ्रेंड्स रिफंड कर दी जाती है। जब आपका फेज वन आप फ्रेंड्स अटेम्प्ट करते हैं तब आपको ये जो है रिफंड कर दी जाएगी। इसके बाद रिजर्वेशन ओबीसी कैटेगरी को फ्रेंड्स यहाँ पर या एससी एसटी कैंडिडेट को सेंट्रल गवर्नमेंट अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर मिल जाता है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो सर्टिफिकेट होगा वो रिक्वायर्ड होगा अप्लाई करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो फुल रिक्रूटमेंट प्रोसेस है इसमें आपका computer based test, PET, PMT और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। कंप्यूटर बेस्ड जो टेस्ट है ये फ्रेंड्स आपका यहाँ पर देखिए जो होता है इसमें आपको फ्रेंड्स चार ऑप्शंस मिलते हैं जिसमें से आपको सेलेक्ट करना होता है कोई भी एक। और इसके अलावा फ्रेंड्स आपके देखिए मल्टीपल लैंग्वेज में आपको क्वेश्चन पेपर अवेलेबल होगा। एग्जाम का जो स्टैंडर्ड है वो ग्रेजुएट लेवल का रहता है और वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग आपकी यहाँ पर रहती है इस वैकेंसी के लिए। इसमें देखिए टोटल ड्यूरेशन जो है वो 90 मिनट की है, नंबर ऑफ क्वेश्चन 120 रहते हैं। क्वेश्चन टाइप एंड सिलेबस की बात करें तो जनरल अवेयरनेस जो है 50 मार्क्स की आपकी यहाँ पर रहेगी, अर्थमेटिक 35 मार्क्स की और general intelligence and reasoning 35 marks की आपकी रहती है। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट पीईटी की अगर बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पर सब इंस्पेक्टर मेल के लिए 1600 मीटर की रनिंग है, 6 मिनट 30 सेकंड में आपको कंप्लीट करनी होती है। 12 फीट का लॉन्ग जंप है, 3 फीट 9 इंच का हाई जंप है। और फीमेल के लिए 800 मीटर की रनिंग है, 4 मिनट में कंप्लीट करनी है, लॉन्ग जंप 9 फीट का है, हाई जंप 3 फीट का आपका यहाँ पर रहता है। इसके बाद फ्रेंड्स आपका यहाँ पर देखिए जो फाइनल मेरिट लिस्ट है वो आपकी तैयार होती है, जिसमें आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना होता है, आपका मेडिकल सर्टिफिकेट जो है आपको वो कंप्लीट किया जाएगा और उसके बाद ही फ्रेंड्स आपका यहाँ पर फाइनल सिलेक्शन किया जाएगा। RPF Constable की अगर बात कर लेते हैं तो फिजिकल स्टैंडर्ड में जनरल ओबीसी के लिए जो हाइट है वो 165 सेंटीमीटर रहती है, फीमेल के लिए 157 सेंटीमीटर, चेस्ट आपका 80 टू 85 सेंटीमीटर रहता है। एससी एसटी के लिए भी 160 सेंटीमीटर, फीमेल के लिए 152 सेंटीमीटर और चेस्ट जो है 76.2 से 81.2 सीएम आपका यहाँ पर रहता है।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको अपर एज में देखिए छूट मिल जाती है, 18 से 25 साल एज क्राइटेरिया रहता है। फीस आपकी वही सेम है, जनरल ओबीसी पाँच सौ रुपये, चार सौ रुपये रिफंड हो जाते हैं और ढाई सौ रुपये बाकी अदर कैटेगरीज के लिए, और ये ढाई सौ रुपये आपको रिफंड हो जाते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है वो भी आपकी सीबीटी, पीईटी, पीएमटी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बेसिस पर ही होगा। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में फ्रेंड्स आपके यहाँ पर देखिए आपको लैंग्वेज चूज करनी होगी, किस लैंग्वेज में आप देना चाहते हैं, और यहाँ पर जो स्टैंडर्ड है आपके एग्जाम का वो टेंथ मैट्रिक लेवल का रहेगा। वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग रहती है। इसके बाद टोटल ड्यूरेशन है नब्बे मिनट की, नंबर ऑफ क्वेश्चन है एक सौ बीस। इसमें देखिए जो सिलेबस है उसमें भी जनरल अवेयरनेस पचास मार्क्स का है, अर्थमेटिक पैंतीस मार्क्स का है और जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग आपके पैंतीस मार्क्स का है। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट पीईटी या पीएमटी की बात करें तो यहाँ पर सोलह सौ मीटर की रनिंग है, पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड में कंप्लीट करनी है, चौदह फीट का लॉन्ग जंप है, चार फीट का हाई जंप है। फीमेल के लिए आठ सौ मीटर की रनिंग है, तीन मिनट चालीस सेकंड में आपको कंप्लीट करनी होती है, नौ फीट का लॉन्ग जंप है, तीन फीट का हाई जंप है, जो कि फ्रेंड्स आपका पीईटी पीएमटी होता है। और उसके बाद सेम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, मेडिकल एग्जाम है और उसके बाद ही आपका इसमें यहाँ पर फाइनल सिलेक्शन होगा। तो ये फ्रेंड्स आपका जो मैंने प्रोसेस बताई है, ये जितनी भी प्रोसेस है ये सारी की सारी फ्रेंड्स ओल्ड नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग है और जो न्यू नोटिफिकेशन है वो जल्दी ही आपको देखने को मिलेगा। और कैसे देखने को मिलेगा, कहां पर देखने को मिलेगा, तो इसके लिए फ्रेंड्स आप या तो आरपीएफ की ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं या फिर Jobrasta डॉट कॉम पर आप रेगुलरली विजिट कर सकते हैं, जिस पर फ्रेंड्स जैसे ही इसका कोई भी नोटिस आए, अपडेट आएगा, वो आपको यहां पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो जो भी जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड की है वो आप Jobrasta डॉट कॉम पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.